हेलो फ्रेंड्स, मैं Vinay Nirbheek. फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से हमारे चैनल पर स्वागत है। तो friends, RRB NTPC and group D exam latest update आप लोग लगातार पूछ रहे थे कि मैं कोई एक्सपेक्टेड डेट बताऊँ फ्रेंड्स कि NTPC CBT 2 कब होगा और Group D Exam कब होगा, लेकिन मैं आप लोग को कोई रिप्लाई नहीं दे पा रहा था क्योंकि मैं बार-बार कह रहा था फ्रेंड्स कि अभी का जो सिचुएशन ऐसा है बहुत क्रिटिकल है, कुछ भी एक्सपेक्ट करना आसान नहीं है। मैं उन फर्जी यूट्यूबर्स की तरह नहीं हूँ कि आपको हर महीने उम्मीद दिलाते रहूँ, जैसा कि वो लोग या मतलब आपको उम्मीद दिलाते रहे हमेशा, कभी Group D Exam Date को लेकर के, कभी NTPC result को लेकर के, कभी NTPC seventh exam, exam date को लेकर, हमेशा याद दिलाते रहे, मतलब उम्मीद दिलाते रहे। और अभी भी ऐसा शायद चल रहा है, कुछ लोग मार्च अप्रैल तक की भी बातें कर दिए हैं, इतना खतरनाक अफवाह फैला दिए हैं। लेकिन फ्रेंड्स, अब जब मुझे एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन मिला है तो मैं आपके पास ये वीडियो लेकर के आया हूँ। तो फ्रेंड्स, थंबनेल से आप समझ गए होंगे कि आपका CBT 2 कब होने वाला है और Group D कब तक हो सकता है, इस पर भी हम चर्चा कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आप खुद और जब मीडिया इंटरेक्शन देखे होंगे रेल मिनिस्टर का, तो उन्होंने कुछ ऐसी बात कहा था कि उन्होंने साफ-साफ कहा था कि हम 3 सप्ताह जो है बच्चों को दिए हुए, स्टूडेंट्स को दिए हुए हैं अपना सजेशन वगैरह देने के लिए, यानी कि 16 फरवरी तक। उसके बाद 2 सप्ताह जो है कमेटी इस पर रिव्यू करेगी, यानी कि 4 मार्च तक रिव्यू करके रिपोर्ट दे देगी। ठीक है, ये बात आपको मालूम होगा। और वो ये भी कह रहे हैं बस 2 सप्ताह उनको अलग से दिया गया है, लेकिन वो काम अपना अभी से स्टार्ट कर दिए हैं। जैसे जैसे रिप्रेजेंटेशन आते जा रहे हैं वैसे वैसे उन पर एनालिसिस स्टार्ट हो गया है पैरेलल में, यानी कि उसमें एक्स्ट्रा टाइम नहीं ले रहे हैं। ठीक है, ये बात आपको मालूम होगा, यानी कि 4 मार्च तक हर हाल में उनको रिपोर्ट देना ही देना है, इसमें कोई डाउट नहीं है। अब उसके बाद ये लोग कंफर्म करेंगे फिर कि हमें रिवाइज रिजल्ट देना है कि नहीं देना है। अब देना होगा तो भी 3 से 4 दिन का काम है मैक्सिमम, क्योंकि मैं पहले ही बता चुका हूँ फ्रेंड्स कि रिवाइज रिजल्ट पे काम बहुत पहले से चल रहा है। और आपको हमेशा मालूम होगा जब मैं कंफर्म रहता हूँ तभी मैं आपको कोई बात बताता हूँ। तो यहाँ पे ये बात कंफर्म हो चुकी है, तभी मैं ये वीडियो लेकर के आया हूँ फ्रेंड्स। जी हाँ फ्रेंड्स, ये जो दिख रहा है बिग Breaking अपडेट June में होगा NTPC CBT 2, तो बिल्कुल ये करेक्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स, बिल्कुल कंफर्म न्यूज़ है। आप अफवाह के जाल मत फंसिएगा, ये मत सुनिएगा कोई कहेगा मार्च में एग्जाम हो जाएगा, कोई कहेगा अप्रैल में एग्जाम हो जाएगा, तो ऐसा कुछ नहीं है। ठीक है, और जून वाली बात भी फ्रेंड्स अभी क्या है, जैसे क्या है ऑफिशियल नोटिस तो आपको मिला नहीं है, तो जैसे कि जो रेलवे का अभी का जो रूटीन है, जो अभी का उनका प्लान है, उसके अकॉर्डिंग ये जून में ही एग्ज़ाम होगा, जो इंटरनल न्यूज़ मिल रहा है। आगे अगर रेलवे बहुत ज़्यादा लेट लतीफ़ी ना करे या फिर कोविड का सिचुएशन वगैरह ना आए फिर से, तो जून में 100% आपका एग्ज़ाम हो जाएगा। लेकिन न तो उससे पास होने का भी, उससे पहले होने का भी चांस कोई है या फिर न उसके बाद। लेकिन प्रेजेंट सिचुएशन के अकॉर्डिंग 100% जून में ही रेलवे प्लान कर रहा है आपका NTPC CBT 2 कराने का, इसमें कोई डाउट नहीं है। अब आप सोचेंगे क्यों इतना टाइम लग जा रहा है, क्योंकि मार्च में सब प्रोसेस है। तो फ्रेंड्स 4 मार्च तक रिपोर्ट सौंपेगी जो कमेटी है, फिर उसके बाद रिवाइज रिजल्ट आने के चांसेज है, मैं सुबह ही बताया था। ठीक है, तो रिवाइज रिजल्ट जो है आपका <coughs> 8 या 10 मार्च तक आ सकता है।
अब कुछ यूट्यूबर यहाँ अफवाह फैला रहे हैं कि उसके बाद भी रेलवे दो वीक लेगा, तो ऐसा रेलवे कहीं नहीं कहा है कि उस चार मार्च के बाद दो वीक लेने वाला है, ठीक है। वो दो वीक उन्हीं के लिए जो रिव्यू करने को मिला है, जो सोलह फरवरी के बाद से सत्रह फरवरी से लेकर के चार मार्च तक, ठीक है। तो वो दो वीक है, आपको एक्स्ट्रा सोचने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद कोई दो वीक लेने की ज़रूरत नहीं है। तो आपका जो रिवाइज रिजल्ट है वो आठ से दस मार्च तक आ जाएगा। फिर उसके बाद मामला फंसता है सेंटर बुकिंग का, क्योंकि आप जानते हैं एग्ज़ाम पोस्टपोन हो चुका है तो वहाँ पे टाइम लगेगा ही लगेगा। तो फिर ये लोग टीसीएस से बात करेंगे और टीसीएस जब खाली होगी तो अभी के सिचुएशन के अकॉर्डिंग ये लोग खुद कह रहे हैं कि जून में एग्ज़ाम पॉसिबल है, क्योंकि आप जानते हैं अप्रैल में जो है सीजीएल का एग्ज़ाम है, मई में सीएचएसएल का एग्ज़ाम है, जून में भी कुछ एग्ज़ाम्स हैं, लेकिन उसमें टाइम मिल सकता है टीसीएस को, जो उसी बीच C B T two N T P C का करा लेगी, ठीक है। यानी कि जो 99% का 100% जो है आपका सी बी टी टू जून में ही होगा। अब अगर हम ग्रुप डी का बात करें, ग्रुप डी एग्ज़ाम कब होगा, तो क्या ग्रुप डी एग्ज़ाम भी जून से ही होगा? आखिर ये कैसे पता चलेगा? तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग जान रहे हैं, रेल मंत्री ने खुद बोला है कि पहले हम एक ही कंपनी से दोनों एग्ज़ाम कराने थे, एक ही एजेंसी से, लेकिन जब फिर यहाँ देखा कि एग्ज़ाम पोस्टपोन होने को लेट हो गया है, तो फिर ये प्लान हुआ कि हम नया टेंडर कर लेते हैं। आप लोग मीडिया इंटरेक्शन खुद देखे होंगे। तो उन्होंने नया टेंडर के बहाने क्या किया, टीसीएस को हटा करके एनएससीआईटी को ले लिया, जिसके बारे में आपसे शुरू से कह रहा था फ्रेंड्स कि बहुत पुराना प्लान चल रहा है टीसीएस को हटाने के लिए, क्योंकि कुछ टीचर्स जो हैं बिहार साइड के, पटना साइड के, उनका एनएससीआईटी से अच्छा खासा लिंक है, जो चाहते हैं पैसा कमाना, ठीक है। वो शुरू से इसके पीछे परेशान थे और उनके साथ साथ कुछ छोटे यूट्यूबर्स जो थे, जो उनका प्रचार वगैरह करते हैं, वो भी लगातार परेशान थे। एनएससीआईटी से रिलेटेड काफ़ी फेक रिप्लाई वगैरह दिखाए थे, आपने देखा ही होगा, कभी आरटीआई रिप्लाई तो कभी ईमेल रिप्लाई। लेकिन मैं आपको बता चुका हूँ फ्रेंड्स कि कभी भी आरटीआई रिप्लाई इन सब इन्फॉर्मेशन के लिए नहीं होता है। आरटीआई उन्हीं इन्फॉर्मेशन के लिए होता है जो बातें पहले हो चुकी होती हैं और ऑलरेडी पब्लिक हो चुकी होती हैं। तो अभी तक एजेंसी वाला मामला पब्लिक नहीं हुआ था, तो आरटीआई में कैसे ऐसा आप सोच सकते हैं। तो ये लोग जानबूझकर पूरा माहौल बना दिए थे कि बाद में अगर रेलवे कहता भी है कि हम अपना एजेंसी चेंज कर लिए हैं, तो ये लोग कह सकेंगे कि हाँ पहले से ही रेलवे कंफर्म था। जबकि सच्चाई आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं। अगर अभी आपको सच्चाई नहीं मालूम है तो आप रेलवे का मीडिया इंटरेक्शन देख सकते हैं परसों वाला, उसमें उन्होंने साफ-साफ कहा है कि एग्जाम में देर हो रहा था, इसलिए कहा गया कि अलग-अलग एजेंसी ले लिया जाए। तो एनटीपीसी में तो पहले से ही आपका टीसीएस चल रहा था, तो ग्रुप डी के लिए उन्होंने क्या किया, एनएससीआईटी को चूज़ कर लिया, क्योंकि आप जानते हैं इस प्रोसेस में, बिडिंग प्रोसेस में सेकंड पोजीशन में एनएससीआईटी ही चल रहा था, ठीक है। और जबकि ये भी आप जानते हैं ये ब्लैक लिस्टेड कंपनी है, ब्लैक लिस्टेड एजेंसी है, आपको ये बात मालूम होगा। फिर भी कुछ लोग उसको टीसीएस से कंपेयर कर बता रहे हैं कि टीसीएस भी कई जगह ब्लैक लिस्टेड है, खराब है, ये है वो है, जबकि ऐसा नहीं है। आज तक सारा एग्जाम टीसीएस ही कराते आई है, एसएससी का सारा एग्जाम टीसीएस ही करा रही है। पहले सीफी कराते थे एसएससी का एग्जाम, लेकिन जब वहाँ पेपर लीक वगैरह हुआ तो सीफी को हटा दिया गया, उसको बैन कर दिया गया। तो टीसीएस एसएससी का भी एग्जाम कराने लगी, बैंकिंग का भी एग्जाम कराने लगी और रेलवे का एग्जाम कराई रही है। तो जो एनएससीआईटी है उसको टीसीएस से भी कभी भी कंपेयर नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी क्या है, अभी भी एनएससीआईटी को हटाया जा सकता है, क्योंकि अभी ये नया टेंडर है, अभी इसमें कोई कंफर्मेशन नहीं है, ठीक है। अगर आप लोग चाहें तो अभी हट सकता है, भले एग्ज़ाम में थोड़ा देरी हो जाए, भले एग्ज़ाम अगले साल हो, तीन साल ऑलरेडी लेट हो चुका है, एक साल और लेट हो जाए, लेकिन आप चाहें तो टीसीएस को ला सकते हैं।
ठीक है, इसके लिए आपको प्रयास करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे बहुत बड़ा गेम चला जा रहा है आप लोग के साथ। केवल पैसे पे नौकरी खरीदने बेचने की तैयारी चल रही है, बाकी कुछ नहीं है फ्रेंड्स। अदरवाइज़ जो टीसीएस थी वो बहुत अच्छा एग्जाम कराते, फेयर एग्जाम कराते, सभी लोग को मालूम होगा। और इसमें क्या होगा, नहीं आपको नॉर्मलाइज स्कोर दिखेगा, नहीं आपको रॉ स्कोर दिखेगा, जिससे पता चल सके कि आपके साथ कहाँ गड़बड़ी हुआ है, कहाँ गड़बड़ी नहीं हुआ है, आपका कितना मार्क्स था, कितना घटा, कितना बढ़ा, कुछ भी आप जान नहीं पाएंगे। केवल आप यही जानेंगे कि आप क्वालिफाई किए हैं कि नहीं किए हैं, यानी कि सब कुछ अंदर अंदर खिचड़ी पक जाएगा, आपको पता भी नहीं चल पाएगा। और यही कारण है कुछ टीचर्स यानी कुछ जो माफिया इसे जुड़े हुए वो इसका सपोर्ट कर रहे हैं, एन का सपोर्ट कर रहे हैं, जबकि उन्हें नहीं करना चाहिए। वो एजुकेशन फील्ड से जुड़े हुए हैं, अगर पैसा कमाना तो पढ़ा के पैसा कमाओ, ऐसे गलत काम से क्यों पैसा कमा रहे हो। लेकिन ये लोग क्या कर रहे हैं, ये एन का सपोर्ट कर रहे हैं और टीसीएस की बुराई कर रहे हैं, जबकि टीसीएस इतना बुरा नहीं है। कुछ कमियां सब में होती हैं, बट जितना गिनवाया जा रहा है टीसीएस में उतना कभी नहीं, क्योंकि पूरे देश में इस समय टीसीएस ही छाया हुआ, हर एक एग्जाम टीसीएस ही कराता है। जहाँ भी दो लाख तीन लाख से अधिक कैंडिडेट हैं टीसीएस ही एग्जाम कराता है। ठीक है, उससे कम कैंडिडेट्स होते हैं तो फिर आपका एनटीए वगैरह एग्जाम करा लेता है, एनटीए आपका जेईई मेंस वगैरह कराता है और सब कराता है, जो बड़े बड़े लेवल के एग्जाम्स होते हैं जिसमें कम कैंडिडेट्स होते हैं। लेकिन एन कहीं नहीं होता है, आपको मालूम होगा। एन कई स्टेट्स में बैन है, लेकिन टीसीएस कहीं भी बैन नहीं है। आप लोग अफवाह फैला के टीसीएस को बदनाम नहीं कर सकते हैं। ठीक है, तो अगर हम बात करें कब होगा, तो अगर बाई चांस आप लोग प्रयास नहीं कर पाते इसे हटाने का, तो फ्रेंड्स जो आपका Group D Exam है वो भी जून या फिर जुलाई से स्टार्ट हो सकता है, क्योंकि रेलवे जल्दी से जल्दी चाहेगा एग्ज़ाम कराना, क्योंकि आप जाने एन विवाद शुरू हो सकता है, शुरू हो सकता है, शुरू हो चुका है। जब से ये लोग कंफर्म किए कि हम टेंडर अपना चेंज कर दिए हैं, पहले एक ही कंपनी से कराने वाले थे, लेकिन एग्जाम में देरी होने की वजह से कि ऑलरेडी तीन साल लेट हो चुके हैं, तो हमको नया टेंडर करना पड़ेगा। तो ये तब से मामला क्या हुआ, बहुत बढ़ गया है, तब से लोग परेशान हो गए एन को क्यों ये टेंडर दिया गया है। ठीक है, तो रेलवे चाहेगा जल्द से जल्द निपटाना। तो अगर देखा जाए तो ये लोग जून में या फिर जुलाई में ही, मतलब दो महीने में किसी महीने स्टार्ट करा सकते हैं, अगर ये कंपनी चेंज नहीं होती है, अगर एजेंसी चेंज नहीं होती है तो। तो ये बहुत बड़ा मतलब बैड न्यूज़ आपके लिए हो सकता है कि अगर यही एजेंसी एग्जाम कराती है तो। तो फ्रेंड्स सच्चाई यही एक NTPC तो कंफर्म हो चुका है आपका जून में होगा, और Group D अगर एजेंसी यही रही तो वो भी जून या जुलाई में हो जाएगा। अगर एजेंसी चेंज होती है तो फिर थोड़ा लेट हो सकता है। अगर टीसीएस मिल गया तो मान के चलिए अगला जून यानी एक साल बाद का जून हो सकता है, जून या जुलाई। तो यही आपको न्यूज़ देना था फ्रेंड्स। आप लोग को खुद कमेंट बॉक्स में बताना चाहिए कि आप लोग क्या चाहते हैं, कि आप लोग टीसीएस एग्जाम कराना चाहते हैं या फिर एन से एग्जाम कराते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो अभी के लिए बस इतना ही। Thank you. जय हिंद, जय भारत।